कोश्का दो तरह का होता है एक जन्तू कोश्का और एक पादप कोश्का जन्तू जैसे पेर पौधे प्रित्वी पर जितने भी पेर पौधे है तो पेर पौधे की कोश्काओं को हम लोग पलांतिसेल कहेंगे यानि हिंदि इसका हुआ पादप कोशिका और पेर पोधे को छोर कर जितने भी तरह के जीव जन्तू होते हैं तमाम जीव जन्तू को पादप कोशका पलांट के कोशका को कहेंगे और पेर पोधे को छोर कर जितने भी तरह के जीब जन्तू, लाखाँ तरह के जीब जन्तू होते हैं, उनके कोशिकाओं को हम लोग जन्तू कोशका तहेंगे, तो कोशका दो तरह का, पेर पोधे का कोशका जिसका नाम हो गया पलांट सेल, पादप कोशका, और पेर पोधे के क कोशका को छोर कर जितने भी तरह के जीव जन्तु होते हैं, तो उन जीव जन्तुों के कोशका को हम लोग जन्तु कोशका कहने और ये जन्तु कोशका का चित्र है, तो किसी भी जीव जन्तु की कोशका हो, सब का स्ट्रक्टर एक जैसा होता है, सब की बनावट एक जैसे होती ह तो हम लोग उदाहरन ले, कोशिका कोई भी हो, बाल की कोशिका हो, नाखुन की कोशिका हो, हड़ी की कोशिका हो, लीभर की कोशिका हो, किसी भी अंग की कोशिका हो, तमाम कोशिका की बनाबट एक ही तरह ही होती है तो कोशका तो मुख्य रूप से तीन भागों में बाटा गया है इससे पहले ये सब जो आकिर्थी देख रहे हो ये संपूर्ण कोशका का फिगर है और कोशका का ये सब अंग है जितना भी देख रहे हो ये सब कोशका का अंग हो गया जिसे कहा जाता है कोशिका अंग कोशिका अंग इसा संदी विच्छेद करोगे कोशिका जोर अंग कोशिका के अंग को कोशिका अंग कहते है जितना भी इसमें जो कुछ भी देख रहे हो ये चित्र में संदचना संदचना में कोश्टा के संदचना में हर एक को हम लोग कहेंगे कोशिका अंग कोशिका के ऑंग को जैनि कोशिका विभिन घटकाउं से बना होता है और परतिक घटक को हम लोग कोशिकांग कहते हैं, ठीक है। तो और ये हर एक कोशिकांग का काम बिल्कुल अलग-अलग होता है और जीबन समंदी जितना भी कारी होता है तमाम कारी इनहीं कोशिकांगों के द्वारा होता है इसी में आगे बतलाएंगे जो भी इसमें कोशिकांग है सबका अलग-अलग कारी होता है जीबन समंदी तमाम कारी है यहीं कोशिकांग करता है तो जीबन समंदी तमाम कारी का आज क्या हुआ जीबन में कौं-कौं कारी होता है जिसके चलते किसी का जीबन चलता है स्वसन, उत्सारजन, कोशन, परिवहन ये सब कारी यो होता है इनही कोशिकाओं के चलते होता है अगर कोश्का की मिर्तु हुई तो जीब की मिर्तु हो जाती है तो अध्जन के द्रिष्टी कौन से? कोश्का को तीन भागों में बाटा गया है और सम्हा कोश का धिल्ली तेल मेंब्रेन दूसरा है कोश का ध्रब भी और तीसरा हो गया केंद्रब तो जैसे हम लोग आम खाते हैं तो आम की संदक्षना में क्या होता है सब्स आम किन चीजों से घिरा होता है एक परकार का परत यानि छिल्का से तो कोश का भी एक परकार के परत से घिरा होता है एलेक्ट्रोन सुख्षिन दर्ची से देखने पर ये जो देख रहे हो ये बृत जैसा इसी का नाम है कोश का धिल्ली जैसे आम का छिल्का होता है ना आम के छिल्के के बीतर गुद्दा होता है आम का और बीच में क्या होता है आठी इसी तरह कोश का के मध्ध में ठीक मध्ध में होता है चंद्रः आम में आठी होता है तो कोश का में होता है क्यंद्रक और आम का छिलका समझ लो कोस्का धिल्ली हो गया और आम के छिलके एवं आठी के बीच में जितना भीकू देख रहे हो गुद्दा जो होता है तो इसको यहीं समझ लो क्यंद्रक और कोस्का धिल्ली के बीच में जो कुछ भी है इसका नाम है कोस्का ध्रब्य कोस्क चारों और से एक प्रकार की जिल्ली से घिरी होती है और बीच में क्यंद्रक होता है क्यंद्रक एबम कोश्का जिल्ली के बीच के पदार्थों को इन तमाम पदार्थों को कहा जाता है कोश्का द्रब्य ये टर्म याद रखना है कोश्का जिल्ली से कोई भी कोश्का घिरी हो और कंद्रक एबं कोश्काजिल्ली के बीच में जितना कुछ है इसका नाम क्या हो गया कोश्का द्रभ्गि तेन तर्म याद रह जाएगा कोश का जिल्ली जिन से कोश का चारो ओर से घिरा होता है ठीक बीच में हो गया क्यंद्रक एबं कोश का जिल्ली के बीच में जो कुछ भी है इसका नाम हो गया कोश का द्रब्वी इसके बाद एक टर्म होता है सब के बारे में हम बतलाएंगे कोश का जिल्ली कोश का चारो ओर से एक पतली जिल्ली से घिरी होती है जो दोहरी परतवाली होती है और क्यंद्रक बीच में होता है तो कोश का द्रब्वी क्यंद्रक का कोश का जिल्ली के बारे में समझा एक तर्म है जीवद्रव्य इसका इंग्लिस है प्रोटोपलाज्मि प्रोटोपलाज्मि किसे कहते हैं कोश का दरव्य और क्यंद्रक को समलित रूप से हम लोग प्रोटोपलाज्मि कहेंगे जीवद्रव्य यह बहुत इंपोर्टेंट चीज है बाद में सिर्फ चाचा होगी प्रोटोपलाज्मि तो तुरस समझ जाना कोश का दरव्य एबं क्यंद्रक को समलित रूप से हम लोग प्रोटो पलाजम कहेंगे तो कोश का जिल्ली समझ गया न कोई भी कोश का अपने चारों ओर एक जिल्ली से घिरी होती है जिसे कोश का जिल्ली कहते हैं इंग्लिस में पलाजमा मेंब्रेन इसका नाम है उदारन जो अभी दिये हैं फल का, आम का तो ठीक कोश का भी अपने चारों ओर जिस जिल्ली से बंद रहता है उस जिल्ली का नाम है कोश का जिल्ली अर्था पलाजमा मेंब्रेन देखो कोश का के चारों ओर ये तुमनों को हम लिखा देते हैं अपना लिख लेना कोश का के चारों ओर एक बहुत मुलायम पतली और लचीली धिल्ली होती है ये कोशका के चारू और जो है ये कापी स्वक्ट है मुलायम है लचीली लचीली सब जानता है ना लचीली होती है और बहुत पतली होती है जिसे कोशका धिल्ली या पलाजमा मेंब्रेन कहते हैं ये धिल्ली जिवित यान अर्ध पार गम्य होता है, अर्ध पार गम्य का अर्थ समझता है, अर्ध पार गम्य का अर्थ हुआ, जिसके आर्पार कोई भी बस्तू परवेश कर सके, उसको अर्ध पार गम्य कहते हैं, जैसे आटा चालने वाला नहीं होता है, जिसमें छोटे छोटे आटा के कर निकल जात और ये उसका भूसा जो भूसी उपर में रह जाता है उसी टैप का ये अर्धपारगम होता है जिसमें जिस जिल्ली से ये बहुत महिल पदार्थ भीतर जा सकता है और भीतर से बाहर आ सकता है सब तरह का पदार्थ नहीं इसलिए इसे चैनात्मक अर्धपारगम में जिल्ली भी कहते हैं चैनात्मक यानि कुछ चैनित पदार्थ सेलेक्टेड पदार्थ ही कोश्काटे भीतर जा सकता है और भीतर के बाहर आ सकता है इसलिए इसे अर्धपारगम में जिल्ली कहते हैं तो इलेक्ट्रोन सुक्ष्म दर्शी से देखने पर ये दोहरी परत्माली नजर आती है, यानि डबूल लेयर बाला ये जिली नजर आता है, जिसमें इलेक्ट्रोन सुक्ष्म दर्शी से देखने पर इसमें महीन महीन छिद्र दिखलाई देते हैं, और इसी छिद्र के द्वा पचे हुए भोजन का अंस इसमें आता है और कोशका में ही ऑक्सीजन स्वसन के रूप में जो हम लोग लेते हैं तो आउक्सीजन की उपस्थिती में उसका आउक्सीकरन होता है यानि दहन होता है जिससे उर्जा पैदा होती है कलपना करो अगर इस धिली में महिन शिग्र नहीं रहे तो कोई भी पदार्थ इसके भीतर नहीं आएगा और सम्पूर्ण शरीर कोशका से ही बना हुआ है कोई भी अंग ऐसा सरीर में नहीं है जो कोशका से नहीं बना हुआ है सब की अपनी अपनी कोशकाएं होती है जिसकी बना बट अलग होती है लेकिन परतेक कोशका में वही कोशकांग होता है जो कि किसी भी कोशका में किसी भी जन्तु कोशका में एक ही तरह का कोशकांग होता ह जेसे मेटोकॉंडिया, शरीर का कोई भी अंग क्यों न हो, पर तेक अंग के कोशकाओं में पाया जाएगा, जितनी भी ये संदक्चना है, तमाम तरह के कोशकाओं में पाया जाता है, तो ये कोशका धिल्ली क्या है, ये समझ गया, कोशका को चारों ओर से घिरने वाला, एक पतला, पतली, मुलैम और लखीला, ये धिल्ली होता है, जो चारों ओर से घिरे रहता है, और ये अर्ध पारगम्मी होता है, अर्धपार गम्मि मिन्स जिसके भीतर महीन पदार्थ जा भी सकता है और आ भी सकता है, सब पदार्थ नहीं, चैनात्मर, selected पदार्थ भीतर कोशका के भीतर इसी छिद्र से जाता है, जो कोशका जिली में जो महीन छिद्र होता है, और उत्रसर्जन के समय में इससे ब्यकार पदार्थ इसी चिद्री से कोशका धिली के चिद्री से बाहर निकलता है तो कोशका धिली के बारे में संड़सना में इतना ही अब किससे आगे कोशका धिली के कारी जिल्ली जैसे प्रोटीन और लिपीड का बना होता है दो परतिसका प्रोटीन का होता है अब बीच में लिपीड होता है चलो देखो कोशका जिल्ली का कारी क्या है तो कोशका जिल्ली यह कोशका को एक निश्चित आकार बनाए रखने में मदद करता है यानि कोशका जिल्ली कोशका का कैसा आकार होगा इसका निर्धारन करता है पहली बाद, दूसरी बाद यह कोश्का को यांत्रिक सहारा परदान करता है, मेकेनिकल सपोर्ट, तो मेकेनिकल सपोर्ट का आठ्ट क्या हुआ, बोलो तो, यह कोश्का को यांत्रिक सहारा परदान करता है, अची यह बतलाते हैं, यह समझ गया न, कोश्का जिल्ली, कोश्का के आतार को निर्धारित करता है, कोश्का कैसा होगा नहीं होगा, यह कोश्का का एक निश्चित आतार बनाए रखता है, इसके बाद यह भिन भिन परकार के अनुवाँ को बाहर निकलने एबम अंदर आने में नियंतरन करता है जैसे इसके भीतर में कौन सा पदार्थ जाएगा इसके भीतर का कौन सा पदार्थ निकलेगा इसका निर्धारन पोस्का धिल्ली करता है चुकि ये अर्धपारगम ही होता है, सब तरह का पदार्थ इसके भीतर नहीं जा सकता है और सब तरह का पदार्थ इसके भीतर से बाहर नहीं निकल सकता है जैसे चलनी का अभी उदाहरन दिये तो चलनी से आटा के कन निकल सकते हैं लेकिन भुसी नहीं निकलेगा तो चलनी नियंत्रित करता है भुसी को भीतर जाने से तो उसी तरह कौन सा पदार्थ इसके भीतर जाएगा और भीतर का कौन सा पदार्थ बाहर निकलेगा इसका नियंत्रन यहीं कोश्का धिल्ली करता है दूसरी बात इसको mechanical support परदान करता है mechanical support का अर्फ हुआ जैसे ये तो अत्यधिक मुलाइम पतली एबम लचीली जिल्ली होती है न तो अत्यधिक मुलाइम और लचीली होने के कारण इसको एक भीतर में देखो कितना कुछ पाया जाता है बहुत कुछ है न जी तो बहुत कुछ पाये जाने के कारण ये सब भीतर में भीतर के बाहर नहीं आवें तो कि जो भी कोश कांग है तो ये चैनात्मक पदार्थ को ही बाहर जाने देता है और चैनात्मक पदार्थ को ही भीतर आने देता है किसी फाल्तु पदार्थ का प्रवेश इसमें नहीं हो सकता है और इसके भीतर जो कुछ भी है ये चैनात्मत पदार्थ ही बाहर निकल सकता है इसके लिए एक ये सपोर्ट का काम करता है कौन सा पदार्थ बाहर निकलेगा और कौन सा पदार्थ भीतर आएगा किसी को करते हैं मेके निकल सपोर्ट परदान करता है तो मुख्य रूप से इसका बनावर जो है न ये याद रखना है इसका कारी क्या है ये याद रखना है मात पूर्ण है ये सब नेक्ट पर आओ जेखो कोस का द्रब या सैटो पलाज किसको कहते हैं पतलाए कोस का जिल्ली एबम क्यंद्रक के बीच में जो कुछ भी देख रहे हो उसी का नाम है कोस का द्रब इंगलिस में इसको सैटो पलाजम कहा जाता है समझ गया और बोले हैं अब ये कोस का द्रब एबम क्यंद्रक को मिला करके पूर्य को कहा जाता है जीवद्रव समझ गया ना तो कोश का द्रव अलग है जीवद्रव अलग हो गया कोश का द्रव एबं क्यंद्रव को मिलातर के जीवद्रव भी कहा जाएगा कोश का द्रव भी कहा जाता है यानि सैटोपलाज्म कोश का जिल्ली एबम क्यंद्रब के बीच बाले भाग को बीच बाले पदार्थ को कोश का द्रब भी कहा जाता है तो जीव द्रब क्या हो गया समझा जीव द्रब हो गया क्यंद्रब सही ये कोश का द्रब को मिला करके कोश का धिल्ली और क्यंद्रक के बीच बाला कोश का धरब हो गया कोश का धरब एबं क्यंद्रक को मिला करके जीव धरब तो हम लोग का सकते हैं ये कोश का धरब जो है किसका भाग है तो जीव धरब का भाग है कह सकते हैं जी तो जीवदरब का वा भाग जो कोशका जिल्ली एबं क्यंदरक के बीच इस्थीत होता है उसे कोशका द्रब या सैटो पलाजम कहते हैं हैं किलियर जीव द्रव का ऐसा भाग जो क्यंद्रक एवं कोशका धिल्डी के बीच में होता है इसका नाम हो गया कोशका द्रव इसमें होता है क्या-क्या तो अनेक तरह के अकार्बनिक पदार्थ पदार्थ दो तरह के होते हैं कार्बनिक पदार्थ और अकार्बनिक पदार दुनिया में दो ही तरह के पदार्थ होते हैं एक कार्बनिक पदार्थ एक ओकार्बनिक पदार्थ तो ये कोस्का द्रब जो होता है इसमें अनेक तरह के ओकार्बनिक पदार्थ होते हैं ओकार्बनिक पदार्थ जिसमें कार्बन नहीं हो उसे औकार्बनिक पदार्थ कहेंगे ये और्गेनिक केमेस्ट्री में तुम लोगों को बोले हैं न कार्बन और हैड्रोजन जिस योगिक में रहेगा निश्चित तोर पर उसे कार्बनिक पदार्थ ही कार्बनिक योगिक कहा जाएगा तो और कार्बनिक पदार्च बहुत तरह के होते हैं कोशका द्रब में जैसे खनीज लवन और जल खनीज लवन में बहुत कुछ होता है खनीज लवन और जल तथा कार्बनिक पदार्च कार्बनिक पदार्च, कार्बोहेड्रेट बसा, प्रोटीन को हैं यह जो हुआ तो कारवनिक पदार्ज और कारवनिक पदार्ज को तो कहते हैं जिसमें कार्भन और और हइड्रोजन ना लगभग जरूरी है तो ची इस चीनी का टिया हो गया कार्बन है गुलकोज का सुत्र हो गया तुमको कार्बनिक पदार्थ वसा कार्बनिक पदार्थ है इसके बाद आजाओ कार्बोहेग्रेट प्रोटीन वसा यह सब कार्बनिक पदार्थ है खनी लवन और जल और कार्बनिक पदार्थ जल का होता है न कार्बन नहीं है नहीं है तो इसमें जो होता है कार्बनिक और कार्बनिक पदार्थ दोनों होता है कार्बनिक और और कार्बनिक पदार्थ निर्जी पदार्थ है जबकि कोश्का सजीव है कोश्का संपूर्ण कोश्का कोश्का अगर जीवित है तो कोई भी जीव जन्तू जीवित है कोश्का के मरने पर कोई भी जीवित पदार्थ मिरित हो जाता है तो कोश का द्रब में कार्बनिक और और कार्बनिक पदार्थ होते हैं जो की निर्जीव होते हैं लेकिन कोश का सजीव पदार्थ हैं सजीव है ये कोशकाद्रव होता है कैसा तो गाड़ा पारभासी पारभासी जानते हो जिसके आरपार नहीं दिखाई दे उसे और पारदर्शक जिसके आरपार दिखाई दे उसे पारदर्शक और कागज में तू तेल लगा दो या शीशा में ही तेल रगर दो तो धुन्धला दिखला देगा उसको कहेंगे पारभासक तो यह जो इसमें कार्बनिक और और कार्बनिक पदार्थ होता है यह पारभासक होता है यानि इसके आरपार पूर्ण रूप से नहीं दिखला देगा इसके बाद यह गाढ़ा होता है कोषका द्रभ जो होता है इस कोषका द्रभ में बहुत रह की संदचनाएं पाई जाती है जो की जिवित होता है यह जो संदचना होती है यह सब जिवित है सजीव है इसको तू लोग समझा कोशका दरब क्या तीज है क्यंद्रक और कोशका धिल्ली के बीच में पाए जाने बाले पदार्थ को कोशका दरब कहेंगे जिसमें कार्बनिक पदार्थ और औकार्बनिक पदार्थ होता है ये निर्जीव होता है और ये गाढ़ा होता है, गाढ़ा एबम पारभासक होता है, एबम इसी कोश का द्रब में देखो अनेक तरह सी संदकनाय पाई जाती हैं, और हरेक संदकना के अलग अलग कारी हैं, जिसको अगले पार्ट में बतलाएंगे, मैटो कॉंडरिया का अलग कारी है, लाइसोसोम का है, इसके बाद आजाओ, गौल जी कहता, संद्रोसोम, लेसोजोम, इस सब का अलग अलग कारी है, अगले पार्ट में ये बतलाएंगे,